New Zealand vs Afghanistan match की कहानी तो उस पहले सवाल में ही है जो अफगानी कप्तान से पूछा गया था टॉस के ठीक बाद। अफगानिस्तान ने टॉस जीता और कहा कि हम करेंगे पहले बॉलिंग, क्योंकि ओस आ सकती है। ड्यू तो खैर ड्यू ही रही, उतनी आई नहीं। लेकिन जब टॉस उन्होंने जीता और कहा कि हम पहले बॉलिंग करेंगे, उनसे पूछा गया कि यह फैसला आपने क्यों किया। अफगानिस्तान के कप्तान का यह जवाब था कि इसी तरह से चेन्नई में मैच जीते जाते हैं। तब उनसे सवाल किया गया कि क्या आप इस तरह से जीतते हैं? और यहीं पर पूरे मैच की कहानी है, क्योंकि जिस तरीके से टारगेट डिफेंड करने की तासीर अफगानिस्तान की है, उन्होंने वो छोड़ के चेज करना चुना और ऐसा लगा कि एक बार न्यूजीलैंड को फंसा लिया है। 109 रन पे न्यूजीलैंड का एक विकेट था, 110 रन पे न्यूजीलैंड के चार विकेट थे। लेकिन उसके बाद जो लैथम और फिलिप्स के बीच में साझेदारी हुई, उसने अफगानिस्तान की उम्मीदों पे पानी फेर दिया। वैसे अफगानिस्तान ने खुद ही अपनी उम्मीदों पे पानी फेर दिया, ऑस्ट्रेलिया से कुछ नहीं सीखा। ऑस्ट्रेलिया ने एक मैच में छह कैच छोड़े थे और मैच छोड़ दिया। अफगानिस्तान ने भी पांच कैच तो छोड़ ही दिए, एक स्टंपिंग वाले कैच को थोड़ा टफ आप कह सकते हैं, लेकिन उसे भी मिला लें तो छह कैच छोड़ दिए। और उसके बाद जब चेज की बारी आई तो मिचेल सेंटनर ने लोकी फर्ग्यूसन की बॉल पे न सिर्फ अफगानिस्तान को बल्कि पूरी दुनिया को दिखाया कि कैच कैसे लिए जाते हैं। I think वो जो कैच सेंटनर ने पकड़ा है उसे आप कैच ऑफ the tournament की रेस में बिल्कुल सबसे आगे खड़ा हुआ पाएंगे अभी तक। और सबसे आगे खड़ी हुई है टीम न्यूजीलैंड पूरे शान शौकत के साथ। जिस तरीके से मैट हेनरी ने, ट्रेंट बोल्ट ने, लोकी फर्ग्यूसन ने, सेंटनर ने बॉलिंग की, उसका कोई जवाब था नहीं पूरी अफगानिस्तान टीम के पास। वो ड्यू का इंतजार कर रहे थे और बॉल ने टप्पा खा के जो कांटा बदला है, सारे बल्लेबाज एक एक करके पवेलियन गए। 149 रन की बड़ी हार मिली है अफगानिस्तान को और अगर इसे न्यूजीलैंड के नजरिए से देखें, 149 रन की बड़ी जीत मिली है। वो सिर्फ टॉप पर नहीं है, बहुत अच्छे रन रेट के साथ से टॉप पर हैं और चार मैच में उनके आठ पॉइंट हैं, यानी कि भारत को छोड़ दें तो किसी भी प्रतिद्वंदी टीम से वो दो और तीन मैच आगे हैं। और इस फॉर्मेट में जबकि सबके खाते के पांच या छह मैचेस बचे हुए हैं, तीन मैच की बढ़त बड़ी बढ़त होती है। बहुत कंफर्टेबल है न्यूजीलैंड इस वक्त एंड I am sure ये उनका जो कंफर्ट जोन है इसमें वो खुद को बिल्कुल नहीं रख रहे हैं, क्योंकि हर टीम के खिलाफ एक स्ट्रैटेजी, एक प्लान और एक कमिटमेंट के साथ उतर रहे हैं। अपने kanewilliamson जैसे कैरिज्मेटिक प्लेयर के बिना भी न्यूजीलैंड कमाल कर रही है। मुझे लगता है न्यूजीलैंड के लिए ये वर्ल्ड कप कमाल का रहने वाला है। आगे आगे देखिए वो क्या कमाल करते हैं। अफगानिस्तान खुद पे भरोसा करे और थोड़ा अपनी गलतियों से सीख ले। फिलहाल तो टूर्नामेंट में उनके लिए इतना ही है।